यह डीजल लोको मोटिफ का फ्यूल ओइल सिस्टम है फ्यूल बूस्टर मोटर को स्टार्ट करने से पहले यह सुनिश्चित करें कि फ्यूल टैंक में फ्यूल का स्तर डेंजर लेवल से उपर हो जैसे ही फ्यूल बूस्टर मोटर को स्टार्ट किया जाता है फ्यूल बूस्टर पंप वैक्यूम उत्पन्न करता है जिसके कारण फ्यूल टैंक के सक्षन लाइन से ओयल ट्रैक्ट फिल्टर के द्वारा च्छन कर प्राइमरी फिल्टर में पहुचता है अब ओयल बूस्टर पंप से होता हुआ रिलीफ वैल्व में पहुँच जाता है रिलीफ वैल्व 70 PSI पर सेट होता है और फ्यूल के दबाव को 70 PSI तक रखता है जिससे बूस्टर पंप मोटर पे कोई अतरिक दबाव ना पड़े रिलीफ वैल्व फ्यूल ओयल की अतरिक्त मात्रा को रिटर्न पाइप के माध्यम से फ्यूल टैंक में वापस भीजता है और साथ ही फ्यूल ओयल secondary filter में filter होता है या अवश्य नोट करें कि प्राइमरी तथा secondary filter पेपर टाइप filter होते हैं जिनसे गुजरने के बाद फ्यूल ओयल में किसी प्रकार की अशुद्धी नहीं बचती है अब यह शुद्धतम फ्यूल ओयल इंजिन के दाएं फ्यूल हेडर में प्रवेश करता है इसके बाद फ्यूल ओयल दाएं फ्यूल हेडर से होता हुआ बैंजो पाइप्स में प्रवेश करता है और R8 सिलिंडर के पास क्रोस ओवर पाइप द्वारा बाएं फ्यूल हेडर में भी चला जाता है बाइं तरफ के फ्यूल हेडर के साथ फ्यूल रेगूलेटिंग वैल्व लगा रहता है जो 45 से 50 PSI पर सेट होता है यदि फ्यूल ओयल 45 से 50 PSI से अधिक दबाव में होता है तो फ्यूल रेगूलेटिंग वैल्व अतरिक्ट फ्यूल ओयल को फ्यूल रिटर्न पाइप के द्वारा फ्यूल टैंक में वापस भीज देता है रेगुलेटिंग वैल्व से गेज पाइप के द्वारा ड्राइवर्स केबिन में प्रेशर गेज लगी हुई है जो फ्यूल ओयल सिस्टम का प्रेशर बताती है इंजिन स्टार्ट होने पर फ्यूल इंजेक्शन पंप से यह फ्यूल ओयल हाई प्रेशर ट्यूप से होता हुआ इंजेक्टर में पहुँच जाता है अब इंजेक्टर से हाई प्रेशर फ्यूल ओयल पिस्टन के ऊपर 3900 से 4050 PSI के दबाव से स्प्रे होता है जिसके कारण उच्चत आपमान की हवा के साथ इंधन का दहन होता है इसी प्रकार यह प्रक्रिया दाईं तथा बाईं दोनों तरफ के आठ आठ सिलिंडरों में लगतार चलती रहती है इस प्रकार बीजल लोकोमोटिव में यह फ्यूल ओयल सिस्टम कारे करता है